Quick IAS, compose your dream.
Hello दोस्तों, quick IAS आपका स्वागत है। आज हम लोग आधुनिक भारतीय इतिहास के अंतर्गत कांग्रेस की स्थापना और कांग्रेस के प्रमुख सम्मेलन या अधिवेशन, इसी को बैठक कहते हैं, कौन-कौन से हुए हैं, उनकी क्या विशेषता है, इनके बारे में हमें अच्छे से जानना है। अगर यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आए तो गलत ना होने पाए। जो सत्तर बीपीएससी और यूपीपीसीएस में यहाँ से क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, तो कांग्रेस की स्थापना से जुड़े हुए क्वेश्चन और उनके अधिवेशन से जुड़े हुए क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं तो वो गलत नहीं होने चाहिए। इसको बहुत अच्छे से देखिएगा। कहीं कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। हम लोग शुरू करते हैं सीधे लेसन की ओर। कांग्रेस की जो स्थापना की गई थी, तो कांग्रेस की स्थापना कब की गई थी, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसकी स्थापना 28 दिसंबर जो है 1885 को बम्बई में की गई थी और उस स्कूल का नाम है गोकुलदास संस्कृत विद्यालय में की गई थी। और किसने किया था? ए ओ ह्यूम ने किया था। ये आपको अच्छे से याद रखना। तो यहीं से इसी एक लाइन से, दो लाइन से आपको तीन चार क्वेश्चन मिल गया कि कांग्रेस की स्थापना कब की गई थी, कहाँ की गई थी, जो किस स्थान पे की गई थी और किसने किया था, ये आपको अच्छे से याद रखना है। इसके अलावा याद रखना, इसके पहले अध्यक्ष कौन थे, तो डब्ल्यू सी बनर्जी थे। तो कांग्रेस के पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी थे, वो जो है व्योमेश चंद्र बनर्जी इनको कहते हैं, ये भी आपको अच्छे से याद रखना है। इसके अलावा याद रखना, जब अगर एग्जाम में अगर आपसे ये भी पूछा सकता है कि जब ए ओ ह्यूम जो है कांग्रेस की स्थापना किए थे तो वो किस पद पे थे, तो याद रखना वो कलेक्टर के पद पे थे और वो उस समय उत्तर प्रदेश के इटावा के कलेक्टर थे जिस समय इन्होंने कांग्रेस की स्थापना की थी। और किसके कहने पे किया था, तो लॉर्ड डफरिन के कहने पे किया था, क्योंकि लॉर्ड डफरिन उस समय भारत के वायसराय थे। ये भी आपको याद रखना है, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि जब कांग्रेस की स्थापना की गई थी तो उसमें भारत के वायसराय कौन थे, तो लॉर्ड डफरिन थे। ये आपको अच्छे से याद रखना है। लॉर्ड डफरिन जो है इन्हीं के कहने पर ही जो है ए ओ ह्यूम ने कांग्रेस की स्थापना की थी, ये आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक है। और कहाँ के कलेक्टर थे, तो इटावा के कलेक्टर थे, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। ये भी याद रखिएगा कि कांग्रेस का जो अधिवेशन था वो पहले पुणे में होने वाला था, लेकिन पुणे में जो है प्लेग फैल गया था, तो प्लेग की बीमारी फैलने के कारण इसका जो है अधिवेशन कहाँ हुआ, तो मुंबई में कराया गया। तो मुंबई में इसका अधिवेशन क्यों हुआ, क्योंकि जो है पुणे में प्लेग फैल गया था और प्लेग किससे फैलता है, चूहों से फैलता है, ये बात याद रखना। तो इसीलिए जो है पुणे के स्थान पर इसका पहला अधिवेशन कहाँ कराया गया, तो बम्बई में कराया गया, ठीक है। इसके अलावा कांग्रेस के जो है प्रथम अधिवेशन में बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था। आपको यह भी याद रखना कि कांग्रेस का जब पहला अधिवेशन हुआ था उसमें कितने लोग भाग लिए थे, तो उसमें बहत्तर लोगों ने भाग लिया था। ये कांग्रेस के पहले अधिवेशन का ये जो है फोटो है, ये इसमें जो बहत्तर लोग शामिल हुए थे ये उन्हीं का फोटो है, ये दिखाया गया है। ये पहले अधिवेशन का ये फोटो आपको मिल जो है ये समझाने के लिए बताया गया कि उसमें बहत्तर लोग शामिल थे, क्योंकि क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है।
आगे बढ़ते हैं, लिखा है कि कांग्रेस का प्रारंभिक नाम पहले भारतीय राष्ट्रीय संघ था। जिस समय ए ह्यूम ने कांग्रेस की स्थापना की थी उस समय इसका नाम भारतीय राष्ट्रीय संघ था, लेकिन दादा भाई नौरोजी के कहने पर इसका नाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस रखा गया। तो कांग्रेस शब्द किसने जोड़ा था? दादा भाई नौरोजी ने जोड़ा था। कांग्रेस का अर्थ होता है लोगों का समूह, जो अमेरिका की संसद से प्रेरित है। तो अमेरिका की संसद को कांग्रेस कहते हैं और वहीं से इस शब्द को लिया गया है। इसका अर्थ है लोगों का समूह। और कांग्रेस जो है शब्द किसने जोड़ा था? तो दादा भाई नौरोजी ने जोड़ा था। ये पॉइंट आपको याद रखना, यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा। इसके अलावा कांग्रेस के जो याद रखना दो व्यक्ति ऐसे हैं जो कांग्रेस के सबसे अधिक बार अध्यक्ष रहे हैं। एक है दादा भाई नौरोजी, वो जो है कांग्रेस के अध्यक्ष तीन बार रहे हैं। एक बार अठारह सौ छियासी में कलकत्ता अर्थात कोलकाता अधिवेशन में, अठारह सौ तिरानवे में लाहौर अधिवेशन में और 1906 में कोलकाता अधिवेशन में तीन बार अध्यक्ष कौन थे? दादा भाई नौरोजी। उसी तरह से नेहरू भी कांग्रेस के तीन बार अध्यक्ष रहे हैं। एक बार उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर अधिवेशन में, एक बार 1936 में लखनऊ अधिवेशन में और एक बार 1937 के फैजपुर अधिवेशन में। आगे हम बताएंगे तीन बार कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे, तो नेहरू भी थे, याद रखना। तो दादा भाई नौरोजी और नेहरू जो है कांग्रेस के अध्यक्ष तीन तीन बार थे। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। अब हम लोग कांग्रेस के प्रमुख अधिवेशन को देखेंगे। तो एग्जाम में अगर आपसे अधिवेशन पूछा जाए, बैठक पूछा जाए या फिर सम्मेलन पूछा जाए तो सारी बात वही हो रही है, अधिवेशन की बात हो रही है, उसी को घुमा फिरा के एग्जामिनर पूछने की कोशिश करके आपको फंसाने का काम करता है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रमुख अधिवेशन जो हुए हैं, जो प्रमुख हुए हैं, उनमें क्या नया था वो हमें बताना है और हमें इसमें याद रखना है अधिवेशन कब हुआ था, उसके अध्यक्ष कौन थे, उस जो है इसके अलावा उस अधिवेशन की कुछ खास बातें क्या थी, ये हमें अच्छे से याद रखना है। तो शुरू के पांच अधिवेशन हमें कांग्रेस के याद रखने हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण है। शुरू के पांच अधिवेशन बहुत महत्वपूर्ण है। इसके अलावा जो जो अधिवेशन महत्वपूर्ण है मैं सबकी चर्चा यहाँ पर एक साथ कर दूंगा। सबसे पहला कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था अठारह सौ पचासी का कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था। ये कांग्रेस का पहला अधिवेशन था। इसके जो है अध्यक्ष कौन थे? तो उमेश चंद्र उमेश चंद्र बनर्जी थे, इन्हें हम डब्ल्यू सी बनर्जी कहते हैं। और पहला अधिवेशन बम्बई में हुआ था क्योंकि पुणे में प्लेग फैल गया था। याद रखना उमेश चंद्र बनर्जी, याद रखना दो बार जो है डब्ल्यू सी बनर्जी कांग्रेस के अध्यक्ष दो बार रहे हैं, ये भी मैंने ही बता दिया है। एक बार अठारह सौ पचासी में और एक बार अठारह सौ बानवे में दो बार कांग्रेस के अध्यक्ष ये रहे हैं। बहत्तर प्रतिनिधियों ने इसमें हिस्सा लिया था। ये भी आपको याद रखना है कि कांग्रेस के पहले अधिवेशन में बहत्तर लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। इसके अलावा दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस नाम रखा गया था। तो सबसे पहले इसका नाम क्या था? भारतीय राष्ट्रीय संघ था। तो कांग्रेस शब्द जोड़ा गया किसे कहने पर? दादा भाई नौरोजी ने ही जोड़ा था। इसको आप याद रखना, क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया हुआ है। नेक्स्ट अधिवेशन है आपका अठारह सौ छियासी का कांग्रेस का अधिवेशन है, ये दूसरा अधिवेशन था, यह जो है कलकत्ता में हुआ था और इसके अध्यक्ष कौन थे? दादा भाई नौरोजी थे। ये कांग्रेस के पहले पारसी अध्यक्ष थे, ये भी आपको याद रखना है। और ये कांग्रेस के तीन बार अध्यक्ष थे, मैंने अभी आपको बताया भी था, छियासी, तिरानवे और जो है 1906 में। ये आपको बिल्कुल अच्छे से याद रखना है। यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि कांग्रेस के कितनी बार अध्यक्ष थे और कहाँ कहाँ अध्यक्ष वो थे। इसके बाद कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन हुआ था जो है एटीन जो है एटी सेवन में कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन कहाँ पे हुआ था? तो ये मद्रास में हुआ था और बदरुद्दीन तैयब इसके जो है अध्यक्ष थे और ये कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष हैं। ये भी आपको याद रखना है कि कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन है, तो बदरुद्दीन तैयब हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण है और ये कांग्रेस के तीसरे अधिवेशन जो मद्रास में हुआ था उसी के ये अध्यक्ष थे। ये आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक है। कांग्रेस का नेक्स्ट अधिवेशन जो चौथा अधिवेशन था वो अठारह सौ अट्ठासी में हुआ था, इलाहाबाद में हुआ था और इसके पहले अध्यक्ष जो है अंग्रेज अध्यक्ष कौन बने थे? तो जॉर्ज यूले। जॉर्ज यूले कांग्रेस के पहले अंग्रेज अध्यक्ष थे। इनको बनाया अध्यक्ष क्यों गया? क्योंकि अंग्रेजों ने यह सोच लिया था कि कांग्रेस का तीन अधिवेशन हो चुका है, अब चौथा अधिवेशन नहीं करने देना है। तो इलाहाबाद में अधिवेशन को रोकने का प्रयास अंग्रेजों ने किया था। तो कांग्रेस नेताओं ने क्या किया, एक अंग्रेज को ही अध्यक्ष बना दिया। अब अगर अंग्रेज को एक अंग्रेज गिरफ्तार करने आता अगर अध्यक्ष को, तो ये न्यूज पूरे दुनिया में जाती कि भारत में एक अंग्रेज ने एक अंग्रेज को गिरफ्तार कर लिया। इसीलिए जो है जो कांग्रेस नेताओं ने चालाकी किया और जॉर्ज यूले को जो एक अंग्रेज थे उनको अध्यक्ष बना दिया। इसलिए जो है अधिवेशन को रोका नहीं गया अंग्रेजों के द्वारा और ये अधिवेशन हो गया। तो इसीलिए जो है इनको अध्यक्ष बनाया गया था कांग्रेस को बचाने के लिए। ये बात याद रखना, ये इलाहाबाद में हुआ था। जॉर्ज यूले इसके पहले जो है अंग्रेज अध्यक्ष थे, ठीक है। इसके बाद 1889 में कांग्रेस का जो पांचवा अधिवेशन हुआ था वो जो है बम्बई में हुआ था और उसके भी अध्यक्ष कौन थे? एक अंग्रेज थे, उनका नाम था जो है विलियम बेडनबर्न था। ये कांग्रेस के दूसरे अंग्रेज अध्यक्ष थे, ठीक है। तो लगातार दो अंग्रेज अध्यक्ष को बनाया गया था, दोनों को अच्छे से याद रखना, यह क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आया हुआ है, तो आप कोई गलती मत करिएगा, ठीक है। इसके बाद 1890 का जो है कांग्रेस का जो अधिवेशन था वो कोलकाता में हुआ और उसके अध्यक्ष पहली बार फिरोज शाह मेहता बनाए गए। आपको याद रखना फिरोज शाह मेहता जो है पूछा गया है एग्जाम में कि पहली बार कांग्रेस के अध्यक्ष कब थे, तो कोलकाता अधिवेशन में थे, 1890 में थे, ये आपको याद रखना है। इसके बाद कांग्रेस का अधिवेशन हुआ अठारह सौ तिरानवे में, यह अधिवेशन हुआ लाहौर में और इसके अध्यक्ष कौन बनाए गए? दादा भाई नौरोजी बनाए गए। तो दादा भाई नौरोजी दूसरी बार कांग्रेस के अध्यक्ष बनाए गए कहाँ पर? जब लाहौर में, और पहली बार कलकत्ता में, और दूसरी और तीसरी बार भी कलकत्ता में, मैंने आपको पहले ही बता दिया था 1906 में। इसके बाद कांग्रेस का अधिवेशन हुआ अठारह सौ छियानवे का कांग्रेस अधिवेशन हुआ कलकत्ता में हुआ और इसके अध्यक्ष थे रहीमतुल्ला सयानी थे। और इसी अधिवेशन में पहली बार जो है राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम को पहली बार गाया गया था। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कि वंदे मातरम गीत कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार गाया गया था? तो अठारह सौ छियानवे के अधिवेशन में। कहाँ गाया गया था? कलकत्ता में। अध्यक्ष कौन था? रहीमतुल्ला सयानी थे। ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसको आप बहुत अच्छे से याद रखना कि पहली बार वंदे मातरम गीत कहाँ गाया गया था, ठीक है, और कब गाया गया था। ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आपसे अधिवेशन से जुड़े हुए पूछे जाते हैं। नेक्स्ट आपका 1901 का कांग्रेस अधिवेशन हुआ था, ये कोलकाता में हुआ था और इसके अध्यक्ष थे दिनशा इवाचा थे और पहली बार इसी अधिवेशन में गांधी शामिल हुए थे। आपको ये याद रखना है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि महात्मा गांधी जो है दक्षिण अफ्रीका से बीच में लौट के आए थे 1901 में और कलकत्ता अधिवेशन में शामिल हुए थे, तो ये बात याद रखना। आपसे पूछा जाएगा कि गांधी पहली बार कांग्रेस के किस अधिवेशन में शामिल हुए, तो 1901 के कलकत्ता अधिवेशन में शामिल हुए थे, जिसके अध्यक्ष दिनशा ए इवाचा थे। आपको ये याद रखना, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है तो आप इसको गलती मत करिएगा। नेक्स्ट है आपका 1905 का कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था वाराणसी में, बनारस में हुआ था और इसके अध्यक्ष गोपाल कृष्ण गोखले को बनाया गया था। तो गोखले जो है अध्यक्ष बनाए गए थे 1905 के वाराणसी अधिवेशन अर्थात बनारस अधिवेशन में, और स्वदेशी आंदोलन का समर्थन इस अधिवेशन में पहली बार किया गया था कि स्वदेशी आंदोलन को कांग्रेस को अपनाना चाहिए, ठीक है। तो याद रखना ये बहुत महत्वपूर्ण है, इसको आप अच्छे से याद रखिएगा। इसके बाद 1906 का कांग्रेस अधिवेशन हुआ था, कलकत्ता में हुआ था और दादा भाई नौरोजी इसके अध्यक्ष थे। तो दादा भाई नौरोजी जो है अध्यक्ष बनाए गए थे इस अधिवेशन के, और इसी अधिवेशन में पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग किया गया था। तो कांग्रेस ने अपने लक्ष्य स्वराज प्राप्ति का लक्ष्य कब रखा? 1906 के कलकत्ता अधिवेशन में, जिसके अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी थे। तो कांग्रेस का जो लक्ष्य था वो 1900, याद रखना ये 1906 से लेकर के और 1928 तक जो है स्वराज ही था, लक्ष्य था कांग्रेस को प्राप्त करना। लेकिन 1928 के बाद जब उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर अधिवेशन हुआ तो कांग्रेस का लक्ष्य क्या हो गया? पूर्ण स्वराज्य हो जाता है, जो आगे अभी हम आपको बताएंगे। तो आपको अच्छे से यही याद रखना है कि स्वराज शब्द का पहली बार प्रयोग किया गया और कांग्रेस ने लक्ष्य कब बनाया, तो 1906 के कलकत्ता अधिवेशन में, जिसके अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी थे, ठीक है। नेक्स्ट अधिवेशन बहुत महत्वपूर्ण है, 1907 का कांग्रेस का अधिवेशन, ये सूरत में हुआ था और इस अधिवेशन में अध्यक्ष पद को लेकर के विवाद हो गया। तो जो उग्रवादी थे वो लाला लाजपत राय को जो है अध्यक्ष बनाना चाहते थे और बाल गंगाधर तिलक, इन दोनों में से किसी को बनाना चाहते थे। और जो उदारवादी थे उन्होंने रास बिहारी घोष को जो है सूरत अधिवेशन का अध्यक्ष बना दिया गया। जब इनको अध्यक्ष बनाया गया तो कांग्रेस का विभाजन हो गया और कांग्रेस उग्रवाद में और उदारवाद में बट गई। तो उदारवादी नेता कौन-कौन थे जो है याद रखना, तो उदारवादी में फिरोज शाह मेहता थे, बदरुद्दीन तैयब थे, गोपाल कृष्ण गोखले थे, फिर जो है दादा भाई नौरोजी थे, लेकिन उग्रवादियों में लाल बाल पाल थे और अरविंद घोष थे। इन लोगों ने जो है निर्णय लिया कि हम कांग्रेस से अलग हो जाएंगे। तो कांग्रेस का विभाजन किस अधिवेशन में हुआ था? सूरत अधिवेशन में हुआ था, जो 1907 में हुआ था। और यहाँ अध्यक्ष पद को लेकर भी विवाद शुरू हुआ और रास बिहारी घोष जो है क्या बन गए थे, तो सूरत अधिवेशन के अध्यक्ष बने थे जब कांग्रेस का विभाजन हुआ है। तो यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा, ये क्वेश्चन आया भी है, आप इसको अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट अधिवेशन है 1911 का कांग्रेस अधिवेशन हुआ था, ये कलकत्ता में हुआ था और इसके अध्यक्ष थे बिशन नारायण दत्त थे। और इसी अधिवेशन में पहली बार जो है जनगण मन गाया गया था। तो जो भारत का राष्ट्रीय गान है जनगण मन, इसको पहली बार किस कांग्रेस अधिवेशन में गाया गया था? तो 1911 के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था, जिसके अध्यक्ष बिशन नारायण दत्त थे। ये आपको अच्छे से याद रखना है, यहाँ से क्वेश्चन भी एग्जाम में आया हुआ है। नेक्स्ट अधिवेशन है 1916 का कांग्रेस अधिवेशन, ये लखनऊ में हुआ था। इसके अध्यक्ष थे अंबिका चरण मजूमदार थे। इस अधिवेशन की दो महत्वपूर्ण बातें हैं, ये आपको अच्छे से याद रखना। पहली महत्वपूर्ण बातें क्या हैं, इस अधिवेशन में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में समझौता हो गया था, जिसे हम लखनऊ समझौता कहते हैं। तो कांग्रेस मुस्लिम लीग जो एक दूसरे की विरोधी थी वो 1916 में एक कैसे हो गई? इसलिए एक हो गई क्योंकि 1914 में प्रथम विश्व युद्ध हुआ और तुर्की के खलीफा को जो है पद से हटा दिया गया और तुर्की के जो खलीफा थे, जो अर्थात तुर्की के जो सुल्तान थे वो खलीफा थे और खलीफा पूरे इस्लाम जगत के धर्मगुरु थे। तो जब खलीफा का अपमान हुआ तो भारत के मुसलमान नाराज हो गए ब्रिटिश सरकार से और कांग्रेस के साथ समझौता 1916 में किया कि अब हम भी जो है राष्ट्रीय आंदोलन आपके साथ मिल के लड़ेंगे। तो खलीफा के अपमान के कारण ही जो है मुस्लिम लीग कांग्रेस साथ मिल गई और लखनऊ में जो है एक साथ सम्मेलन हुआ, संयुक्त सम्मेलन हुआ। और याद रखना उसे हम कहते हैं लखनऊ समझौता कहते हैं, लखनऊ पैक्ट कहते हैं। ये आपको अच्छे से याद रखना है। और इसी अधिवेशन में पृथक मताधिकार या निर्वाचन व्यवस्था जो मुसलमानों को दी गई थी वो कांग्रेस ने स्वीकार कर लिया। इसके अलावा इसी अधिवेशन में नरम दल और गरम दल एक हो गए थे, किसके सहयोग से? एनी बेसेंट के सहयोग से। तो एनी बेसेंट ने जो है समझाया जिसे कांग्रेस के नरम दल और गरम दल एक हो गए, तो दोनों किस अधिवेशन में एक हुए हैं? तो लखनऊ अधिवेशन में। और ये भी याद रखना कि कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच जो समझौता कराने में सबसे बड़ी भूमिका किसकी थी? तो बाल गंगाधर तिलक की थी। और नरम दल गरम दल को एक करने में सबसे बड़ी भूमिका किसकी थी? तो एनी बेसेंट की थी। ये आपको याद रखना है। इसमें एक महत्वपूर्ण और बात आपको याद रखना है कि लखनऊ अधिवेशन जब 1916 में हुआ था, उसी समय चंपारण के किसान राजकुमार शुक्ल आकर के गांधी से लखनऊ में ही मुलाकात की थी और कहा था कि आप चंपारण आइए और आकर के वहाँ के किसानों की समस्याओं को समझिए। तो याद रखना गांधी जी को यहीं पर निमंत्रण मिला था चंपारण को जाने के लिए, तब 1917 में गांधी चंपारण गए थे। तो ये बात अच्छे से आप याद रखना, ठीक है।
इसके बाद आगे बात करते हैं 1917 का कांग्रेस अधिवेशन हुआ था, ये कलकत्ता में हुआ था और इसके अध्यक्ष एनी बेसेंट बनाई गई थी, जो पहली जो है कांग्रेस की महिला अध्यक्ष थी। तो कांग्रेस के अभी तक तीन महिला अध्यक्ष हुई हैं इतिहास में, कौन-कौन सी? तो याद रखना, एक है 1917 में एनी बेसेंट, जो मैंने अभी बताया कलकत्ता में। सरोजिनी नायडू कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष थी, एक कानपुर में थी 1925 में, और 1933 में जो है नलिनी सेन गुप्ता, ये जो है कांग्रेस की तीसरी महिला अध्यक्ष थी। तो 17, 25 और 33 तीन बार जो है महिलाएँ जो है कांग्रेस का नेतृत्व संभाला है। इनको आप अच्छे से रट लेना, ये क्वेश्चन एग्जाम में अगर आए तो गलत ना होने पाए। और कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? एनी बेसेंट। और प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? सरोजिनी नायडू। ये आपको अच्छे से याद रखना है, यहाँ से क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका 1919 का अधिवेशन हुआ था, ये अमृतसर में अधिवेशन हुआ था और मोतीलाल नेहरू इसके अध्यक्ष बनाए गए थे। दो बार अध्यक्ष बने थे मोतीलाल नेहरू, एक बार 1919 में अमृतसर में और एक बार 1928 में बनाए गए थे अध्यक्ष कौन? तो मोतीलाल नेहरू। तो मोतीलाल नेहरू जवाहरलाल नेहरू जी के पिताजी थे और इन्होंने कांग्रेस की दो बार अध्यक्षता की थी, ये आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक है। इसके बाद 1920 का जब अधिवेशन हुआ है नागपुर में, इसके अध्यक्ष थे बी राघवाचारी। ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि इसी अधिवेशन में असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव को पारित किया गया था कि गांधी असहयोग आंदोलन चला सकते हैं। तो कांग्रेस किस अधिवेशन में पास किया गया था? 1920 के नागपुर अधिवेशन में। इसके अलावा 1920 का एक कलकत्ता अधिवेशन हुआ था जिसे हम कहते हैं कल कांग्रेस का विशेष अधिवेशन। तो कांग्रेस का विशेष अधिवेशन 1920 में हुआ था, जुलाई में हुआ था। इसके अध्यक्ष लाला लाजपत राय थे और उस अधिवेशन में भी जो है असहयोग आंदोलन को पास किया गया था। तो असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव को दो अधिवेशन में पास किया गया, एक 1920 के जो है विशेष अधिवेशन जो कलकत्ता में हुआ था और दूसरा नागपुर अधिवेशन जिसके अध्यक्ष बी राघवाचारी थे। दोनों अधिवेशन में असहयोग आंदोलन को पारित किया गया था। ये बात याद रखना, ये क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा। इसके अलावा कांग्रेस द्वारा पहली बार भाषाई आधार पर प्रांतों के गठन की बात कही थी। तो कांग्रेस का कहना था कि जो भारत में प्रांतों का गठन किया जाए वो भाषा के आधार पर किया जाए, ठीक है। तो भाषा के आधार पर प्रांतों के गठन का समर्थन या मांग जो है डिमांड पहली बार कांग-, जो है कांग्रेस ने कब किया था? तो याद रखना ये नागपुर अधिवेशन 1920 में किया था। ये बहुत महत्वपूर्ण है, यहाँ से क्वेश्चन कई बार आया है तो आप लोग गलती बिल्कुल मत करिएगा, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, 1924 का कांग्रेस अधिवेशन हुआ था बेलगांव कर्नाटक में। तो बेलगांव कहाँ है? तो ये कर्नाटक का एक जो है जिला है, वहीं पर जो है एक गांव नहीं है, एक जिला है, वहीं पर जो है अधिवेशन हुआ था और इसके अध्यक्ष महात्मा गांधी बनाए गए थे। तो महात्मा गांधी मात्र एक बार कांग्रेस के अध्यक्ष थे। कब थे? तो याद रखना बेलगांव अधिवेशन कर्नाटक में, ये बहुत महत्वपूर्ण है। इसको याद करने का तरीका वो बता देता हूँ। बेलगांव, यहीं पर शोले फिल्म जो हुई, शोले जो फिल्म है उसकी शूटिंग इसी गांव में हुई थी, मतलब इसी जिले में हुई थी, ये भी याद रखना, इसी बहाने आपको याद हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका कांग्रेस का अधिवेशन 1929 में हुआ था। ये बहुत जो है विशेष अधिवेशन एक तरह का है, बहुत ऐतिहासिक अधिवेशन है। ये अधिवेशन लाहौर में हुआ था। तो इसके अध्यक्ष पहले नेहरू को के स्थान पर गांधी को बनाया जा रहा था, लेकिन गांधी के कहने पर इसका अध्यक्ष नेहरू को बनाया गया। तो कांग्रेस के पहली बार अध्यक्ष कौन बनाए गए? नेहरू बनाए गए। कब? उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में। इसी अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य या पूर्ण स्वतंत्रता प्रस्ताव पारित किया गया था। तो कांग्रेस ने पहली बार इसी अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य या पूर्ण स्वतंत्रता की मांग को पेश किया था और इसी के बाद से लेकर के उन्नीस सौ सैंतालीस तक कांग्रेस का लक्ष्य क्या था? पूर्ण स्वराज्य को प्राप्त करना। तो पूर्ण स्वराज लक्ष्य कब रखा गया? तो उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में, जिसके अध्यक्ष कौन थे? नेहरू जी थे। इसके अलावा यह भी निर्णय लिया गया कि प्रत्येक वर्ष 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस मनाने मनाया जाएगा। और याद रखना, प्रत्येक 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस मनाने का निर्णय लिया गया था। और पहला स्वतंत्रता दिवस कब मनाया गया? तो 26 जनवरी 1930 को पहला स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। यह आपको याद रखना है। गांधी के सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रस्ताव को पारित किया गया किस अधिवेशन में? लाहौर अधिवेशन में, जिसके अध्यक्ष नेहरू जी थे। तो ये बात याद रखना कि गांधी के सविनय अवज्ञा आंदोलन आपसे पूछा जाएगा कि गांधी के सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रस्ताव को किस अधिवेशन में पास किया गया था, तो याद रखना ये लाहौर अधिवेशन में पास किया गया था। ये बहुत महत्वपूर्ण है, इसको याद रखना। इसके अलावा जो है पहली बार रावी नदी के किनारे तिरंगा झंडा फहराया गया, क्योंकि लाहौर रावी नदी किनारे है और यहीं पर पहली बार नेहरू जी ने भारत का तिरंगा झंडा फहराया था। ये आपको अच्छे से याद रखना है। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया हुआ है कि पहली बार तिरंगा झंडा जो है किस अधिवेशन में फहराया गया था, तो रावी नदी के तट पर फहराया गया था लाहौर में, और नेहरू जी ने फहराया था। नेक्स्ट है आपका 1931 का कांग्रेस अधिवेशन, यह कराची में हुआ था। तो करा-, कराची में 1931 में अधिवेशन हुआ। इसके अध्यक्ष वल्लभ भाई पटेल बनाए गए। इस अधिवेशन में दो महत्वपूर्ण बातें हुई थी। पहला क्या हुआ था, इस अधिवेशन में मौलिक अधिकार संबंधी प्रस्ताव पारित किया गया था। तो आपसे पूछा जाए कि कांग्रेस किस अधिवेशन में मौलिक अधिकार पहली बार कांग्रेस ने डिमांड किया था, मांग किया था, तो कराची अधिवेशन 1931 में। इसके अलावा इसी अधिवेशन में गांधी जी ने कहा था कि गांधी मर सकते हैं परंतु गांधीवाद नहीं मर सकता है। क्यों ऐसा गांधी, गांधी ने कहा था? क्योंकि इसी अधिवेशन में गांधी के ऊपर बम फेंका गया था, लेकिन गांधी बच गए थे। तब गांधी ने कहा था कि गांधी मर सकता है लेकिन गांधीवाद, जो गांधी के विचार हैं, वो नहीं मर सकते हैं। ये पहली बार वाक्य कब कहा था? तो कराची अधिवेशन 1931 में कहा था। ठीक है, कांग्रेस का एक अधिवेशन हुआ 1936 में, ये लखनऊ में हुआ था और इसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू बनाए गए थे, जो दूसरी बार कांग्रेस के अध्यक्ष बने। इसी अधिवेशन में नेहरू ने कहा था कि मैं समाजवादी हूं, तो समाजवाद की जो विचारधारा थी वो नेहरू मानते थे और इसी अधिवेशन में उन्होंने पहली बार ये बात कही थी। ठीक है, 1937 के कांग्रेस अधिवेशन में जो फैजपुर में हुआ था, इसके अध्यक्ष नेहरू बनाए गए। तो कांग्रेस के अध्यक्ष तीसरी बार नेहरू बनाए गए थे फैजपुर में।
जो है कांग्रेस का पहली बार यह अधिवेशन था जो किसी गांव में हुआ था। तो ये है कहाँ पर यह फैजपुर? तो ये फैजपुर याद रखना यह महाराष्ट्र में है, जलगांव नामक जिले में है और जो है याद रखना यावल जो है यावल नामक तहसील में है और गांव का नाम है फैजपुर, ठीक है। तो ये जलगांव जिले में है, जलगांव एक गांव है, जिला है वहाँ पर, कहाँ महाराष्ट्र में, ये फैजपुर वहीं पर है। तो हो सकता है क्वेश्चन आपसे यही पूछ दे कि फैजपुर है कहाँ पर, तो जलगांव में है, यावल नामक तहसील में है, याद रखना, जो कहा जहाँ पर कांग्रेस का पहली बार गाँव में अधिवेशन हुआ था। इसके बाद 1938 का कांग्रेस अधिवेशन हरिपुरा में हुआ था और ये कांग्रेस का गुजरात में हुआ था। हरिपुरा ये दूसरा अधिवेशन है जो गांव में हुआ था। इसके अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस बनाए गए थे और इसी अधिवेशन में राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया गया था। ये आपको याद रखना, इसके, इसके अध्यक्ष कौन थे? नेहरू थे। तो राष्ट्रीय नियोजन समिति के अध्यक्ष नेहरू थे, लेकिन इसके कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो सुभाष चंद्र बोस पहली बार कांग्रेस के अध्यक्ष बनाए गए थे हरिपुरा गुजरात 1938 में। इसके बाद उन्नीस सौ उनतालीस का कांग्रेस अधिवेशन हुआ त्रिपुरी में, और त्रिपुरी कहाँ पर है? तो त्रिपुरी जबलपुर मध्य प्रदेश में है। इसके अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस बनाए गए थे, लेकिन यहीं पर त्रिपुरी संकट हो जाता है। कारण क्या था कि इसी अधिवेशन में गांधी जी से विवाद होने के कारण सुभाष चंद्र बोस त्यागपत्र दिया था और राजेंद्र प्रसाद को कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया था। तो सुभाष चंद्र बोस से गांधी जी का विवाद हो गया था। क्यों हुआ था? क्योंकि अध्यक्ष पद को लेकर त्रिपुरी, त्रिपुरी में सुभाष चंद्र बोस और गांधी के उम्मीदवार पट्टाभी सीतारमैया ने अध्यक्ष पद के लिए चुनाव लड़ा, जिसमें अध्यक्ष पद कौन जीत गया? सुभाष चंद्र बोस जीत गए। तो पट्टाभी सीतारमैया की हार पर गांधी ने कहा था ये मेरी व्यक्तिगत हार है, ठीक है। इसके बाद गांधी से विवाद होने के कारण सुभाष चंद्र बोस ने जो है कांग्रेस पद और जो है अध्यक्ष पद दोनों छोड़ दिया और उसके स्थान पर राजेंद्र प्रसाद को कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया त्रिपुरी में। ये आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक है। इसके बाद 1940 का कांग्रेस अधिवेशन हुआ रामगढ़ में हुआ। रामगढ़ कहाँ है? आज ये वर्तमान में झारखंड में है। अबुल कलाम आज़ाद इसके अध्यक्ष बनाए गए। ये सबसे लंबे समय तक कांग्रेस के अध्यक्ष रहे। क्यों अध्यक्ष रहे सबसे लंबे समय तक? क्योंकि 1940 के बाद 1945 तक कांग्रेस का अधिवेशन हुआ ही नहीं। तो 40 से लेकर 45 तक लंबे समय तक अध्यक्ष कौन बना रह गया? अबुल कलाम आज़ाद। अध्यक्ष क्यों, यह अधिवेशन क्यों नहीं हुआ? क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था तो कांग्रेस के अधिवेशन नहीं हो पाए थे। तो इसीलिए जो है याद रखना अबुल कलाम आज़ाद लंबे समय तक कांग्रेस के अध्यक्ष बने रह गए, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और सबसे युवा कांग्रेस के अध्यक्ष भी यही थे। इसके बाद 1986 का कांग्रेस अधिवेशन हुआ था, मेरठ में हुआ था और जे बी कृपलानी इसके अध्यक्ष थे। और 1900 याद रखना 1947 में जब देश आज़ाद हुआ तो कांग्रेस के अध्यक्ष पूछा जाता है कौन थे, तो याद रखना जे बी कृपलानी थे। तो देश की आज़ादी के समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? जे बी कृपलानी। इसको आपको अच्छे से याद रखना है, यह क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है।
अब हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कि कांग्रेस के बारे में प्रमुख टिप्पणी किसने किसने किया था, कांग्रेस की जब स्थापना हुई थी या कांग्रेस के बारे में क्या-क्या टिप्पणी की गई थी, ये हमें याद रखना है। पहला है आपका कांग्रेस के बारे में जो है लॉर्ड डफरिन ने क्या कहा था। तो डफरिन उस समय वो भारत के वायसराय थे जब कांग्रेस की स्थापना की गई थी। तो इन्होंने कांग्रेस के बारे में कहा था वह जनता के उस अल्पसंख्यक वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है जिसकी संख्या सूक्ष्म है। तो कांग्रेस के बारे में ये बात किसने कहा था? डफरिन ने। ये क्वेश्चन कम से कम अलग-अलग एग्जामों में पांच बार ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। दूसरा, कांग्रेस के बारे में वायसराय कर्जन ने क्या कहा था? ये क्वेश्चन बीपीएससी में दो बार आ चुका है और अलग यूपीपीसीएस में तीन बार आ चुका है। तो कांग्रेस के बारे में कर्जन ने कहा था कि कांग्रेस अपनी मौत की घड़ियां गिन रही है। भारत में रहते हुए मेरी एक सबसे बड़ी इच्छा है कि मैं उसे शांतिपूर्वक मरने में मदद कर सकूं। ये किसने कहा था? कर्जन ने कांग्रेस के बारे में कहा था, ठीक है। इसके अलावा कर्जन ने कांग्रेस को कहा था गंदी चीज कहा था और देशद्रोही संगठन भी कहा था। किसको? कांग्रेस को। किसने? तो लॉर्ड कर्जन ने, जो भारत के वायसराय थे, ठीक है। इसके अलावा बंकिम चंद्र चटर्जी ने कांग्रेस को कहा था कि कांग्रेस के लोग के लोग पदों के भूखे हैं, ठीक है, कि कांग्रेस के लोग पदों के भूखे हैं, जनता के बीच में काम नहीं करते हैं। तो बंकिम चंद्र चटर्जी ने यह आरोप लगाया था कांग्रेस के लोगों पर कि कांग्रेस के लोग पदों के भूखे हैं। ये टिप्पणी भी आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। इसके बाद में तिलक ने क्या कहा था कांग्रेस के बारे में? कहा था कि यदि हम वर्ष में एक बार मेढक की तरह टर्राएंगे तो हमें कुछ नहीं मिलेगा। इसका मतलब यह हुआ कि कांग्रेस का अधिवेशन साल में एक बार होता है, तो लोग एक बार इकट्ठा होते हैं और दो तीन दिन खूब भाषण देते हैं अंग्रेजों के बारे में और फिर वापस चले जाते हैं। जैसे सावन के महीने में मेढक निकल के टर्रा करके चले जाते हैं, साल भर नहीं बोलते हैं। तो हम अगर साल भर में एक बार मेढक की तरह निकल करके बोलेंगे तो हमें स्वराज्य नहीं मिलने वाला है। ये किसने कहा था? तिलक ने कहा था। तब तिलक ने इस टिप्पणी को किया था कि कांग्रेस जो है मेढक की तरह है, ठीक है। इसके अलावा लाला लाजपत राय ने कांग्रेस सम्मेलन को क्या कहा था? शिक्षित भारतीयों के वार्षिक राष्ट्रीय मेले की संज्ञा दी। तिलक, तिलक के साथ साथ लाला लाजपत राय भी उग्रवादी नेता थे। इनका कहना यह था कि कांग्रेस जो है, जो सम्मेलन होता है कांग्रेस का, वो साल में एक बार होता है तीन दिनों का। तो ये लोग एक वार्षिक मेला जैसे होता है, कहीं लगता है और लोग इकट्ठा होते हैं, आते हैं मेले में और फिर चले जाते हैं। वैसे ही कांग्रेस का जो अधिवेशन है वो एक वार्षिक मेला है, लोग आते हैं चले जाते हैं और इसमें देश के जो है आज़ादी की बात करते ही नहीं है। अश्विनी कुमार दत्त ने कांग्रेस के सम्मेलन को तीन दिनों का तमाशा कहा था। तमाशा मतलब होता है महाराष्ट्र में इसी को नाटक कहते हैं। तो अश्विनी कुमार दत्त ने कहा था कि कांग्रेस के सम्मेलन को तीन दिन का तमाशा है, तीन दिन आते हैं, तमाशा करते हैं, नाटक करते हैं और फिर अपने अपने घर चले जाते हैं। स्वराज्य सिंह का कोई मतलब ही नहीं है स्वतंत्रता से। बिपिन चंद्र पाल ने इसे याचना संस्था दी थी, संज्ञा दी थी कि कांग्रेस के लोग याचना करते हैं, सुधार की बात करते हैं, कभी देश की आज़ादी की बात करते ही नहीं हैं और ये जो है अंग्रेजों के सामने नतमस्तक रहते हैं, प्रार्थना पत्र के माध्यम से मांगते हैं। तो याचना संस्था किसने कहा था? बिपिन चंद्र पाल थे, ये भी जो है उग्रवादी नेता थे।
तिलक ने कांग्रेस को एक और कहा था, चापलूसों का सम्मेलन भी कहा था। किसको? तो कांग्रेस के सम्मेलन को कहा था। किसने? तिलक ने कहा था। और इसके अलावा इस अधिवेशन को इन्होंने छुट्टियों का मनोरंजन बताया, जिसे जो है छुट्टी मनाने लोग जो गोवा जाते हैं, कहीं जाते हैं घूमने, पहाड़ों जाते हैं, वैसे यह लोग जो है छुट्टी मनाने के लिए आते हैं, कांग्रेस के सम्मेलन में शामिल होते हैं, तीन दिन खाते पीते हैं और अपने अपने घर चले जाते हैं। तो छुट्टियों का मनोरंजन और चापलूसों का सम्मेलन भी किसने कहा था? तो यह तिलक ने कहा था। तो इस बात को भी आप याद रखना, यही सबसे क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, कहीं कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। इसी तरह के वीडियो आपको लगातार मिलते रहेंगे, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह से आपको लगातार मिलती रहे। Okay, thank you.